चुनाव समीब आते ही सोलन की वादियों में चुनावी तपिश बढ़ जाती है। यही कहा कि पांच वर्षों में सोलन की जंता पानी की बून को तरस्क दे ही अस्पताल में चिकिट सक उपलबद नहीं हो सके। शांडिल की नलाइकी की वज़े से सोलन नगर निगम नहीं बन सका। यही कारण है कि सोलन की जंता बदला आप चाती है। वहीं इस मुद्धे पर कॉंगर जिला महामंतरी अर्विद गुपता और मार्किट कमिटी सोलन की चेर्मेन रमेश ठाकुर ने परटवार करते हुए कहा कि सांसद विरेंदर कश्यव को अपना चश्मा बदलने की जरूरत है। क्योंकि हिमाचल में सबसे ज्यादा विकास पर खर्च सोलन विधांसवक्षित में हुआ है। उन्होंने तंच कस्ते हुए मीडिया के माधिब से सांसद से प्रशन किया कि उन्होंने जगजीत नगर गोद में लिया था। जहां विकास क्या होता है। वे वहां के लोग आज तक पता नहीं लगा पाए हैं। साथ ही सोलन में विकास के लिए उन्होंने एक फूटी कोड़ी तक नहीं दी है। तो वे अपने किस मूँ से विकास की बात कर रहे हैं। और इनको ये बात कहते हुए शर्म आनी चाहिए कि 463 करोड रुपे का विकास 169 शेत्र में राजा वीर भदर सिंजी के नेतितों में हमारे माननी मंतरी करनल धन्यरम शांडिल जीने यहां करवाया है वो कौन से चश्मे से ये देखने हैं। अपने चश्मे का ये नमबर बदलवाएं। ये काला बनेंक चश्मे से देखना विकास को बंद करें। विरिंदर कश्यब जी के आपने गाओं गोड लिया था जगजीत नगर वहाँ पर क्या हाल हैं जरा आप लगते हाथ साथी साथ वहाँ बे एक चकर काट कर आएं। तो आपको बता चलेगा कि आप आठ साल में क्या कर पाएं। चालिस करोड रुपे आपको मिल चुका है आपने पांच नए पैसे भी सोलने वाते में कहीं खर्च नहीं किये हैं। बड़े दुक्की बात है कि विरंदर कश्चप जी यहां आठ साल से हमारे मेंबर पार्लेमेंट हैं और उन्हों ने आज तक किसी पंचाथ में कोई पैसा ने दिया और इनसे पुछना चाहते हैं भारती जिंता पार्टी के लोगों से कि जब इनके सरकार थी इन्होंने क्य बनाया इन्हों ने क्यों ने टुएंड़ा बेड़िड जो है सोलन में क्यों यह अब्रेड किया पका नी किया क्या ये बिंदरल जी जो हमारे मंतरी थे क्या वो काम नहीं कर से थे चार अर्ब 63 क्रोन रपाः यह कर्च किया है यह क्या इनको यह दिखने रहा कि लोगों के जो विकास कारे हुए हैं ये इनको शर्माने चीज़ सी बातें करते हुए